इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है, दी गई आकृति में DE समांतर है BC, AD ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपको चित्र दिख ही रहा होगा, यहाँ पर हमें सारी की सारी भुजाएं दे रखी हैं। हमें यहाँ पर AD निकालनी है कि ये भुजा हमारी कितनी होगी। तो बहुत इजी क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपके 2024 के एग्जाम में आ भी चुका है, ठीक है। और इस तरीके के ज़्यादातर क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं, तो आप इस तरीके के सभी क्वेश्चंस को जरूर तैयार करके जाएं। ये क्वेश्चंस वही स्टूडेंट कर पाएंगे जिनको थेल्स थ्योरम पता होगी। तो अगर आपको थेल्स थ्योरम पता है तो आप इस तरीके के किसी भी क्वेश्चन को आराम से कर लेंगे। अगर आपको थेल्स थ्योरम नहीं पता तो आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो पहले मैं आपको इस वीडियो में थेल्स थ्योरम ही बताने वाला हूं, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके के और भी क्वेश्चंस पर वीडियो अपलोड करूं तो उनकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। तो आगे देखते हैं हम इस वीडियो में थेल्स थ्योरम हमारी क्या होती है। और यह है हमारी थेल्स थ्योरम, और ये आपकी बुक में भी दे रखी होगी पिरामिड 6.1 करके, ठीक है। तो पहले मैं यहाँ पर आपको इसका स्टेटमेंट समझा देता हूँ कि इसके स्टेटमेंट में हमें क्या दे रखा है। यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो ये अन्य दो भुजाओं को एक ही अनुपात में विभाजित करती है, ठीक है। अब स्टेटमेंट से आपको समझ में नहीं आया होगा, मैं यहाँ पर आपको डायग्राम से समझा देता हूँ। इसमें हमें क्या दे रखा है, यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर, चित्र में हमारे पास त्रिभुज की एक बीसी भुजा है जिसके समांतर हमने क्या खींची है, डीई, जो कि हमारी बाकी दो भुजाओं को क्या करती है, भिन्न भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, जैसे कि हमें स्टेटमेंट में दे रखा है। तो ये अन्य दो भुजाओं को एक ही अनुपात में विभाजित करेगी। तो अन्य दो भुजाएं कौन सी हो जाएंगी हमारी, एक हो जाएगी हमारे पास ए बी और एक भुजा हो जाएगी हमारे पास ए सी। तो ये अन्य दो भुजाओं को एक ही अनुपात में विभाजित करती है, जो कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिख ही रहा होगा। AD अपॉन DB बराबर हो जाएगा AE अपॉन EC, जहां पर वो रेखा त्रिभुज की दोनों भुजाओं को भिन्न भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती थी, तो वो हमारे D पॉइंट और E पॉइंट थे। तो उसी रेखा के कारण जो हमारे त्रिभुज की दो भुजाएं हैं वो समान अनुपात में विभाजित हो जाएंगी, जो कि आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा, ठीक है। और ये थेल्स थ्योरम भी एग्जाम में आती रहती है, तो आप इसको भी जरूर तैयार करके जाना, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं अपने मेन क्वेश्चन की ओर। तो सबसे पहले जो हमें क्वेश्चन में दे रखा होगा उसको हम यहाँ पर नोट कर लेंगे। हमें दे रखा है ए ई बराबर दे रखा है 1.8 सेंटीमीटर, डी बी बराबर दे रखा है हमें 7.2 सेंटीमीटर, ई सी बराबर दे रखा है 5.4 सेंटीमीटर, और आपको साइड में चित्र भी दिखाई दे रहा होगा। और हमें यहाँ पर AD को निकालना है। अब इसी डायग्राम में हम थेल्स थ्योरम का यूज कर कर यहाँ से हम AD को निकाल लेंगे, वो देखते हैं हम इसमें आगे।
तो चित्र आपके सामने आ चुका होगा। अब जो हमारी थेल्स थ्योरम होती है, वो सेम टू सेम हमारी यहाँ पर अप्लाई हो सकती है, क्योंकि जो हमारे पास बीसी भुजा है, उसके समांतर हमारे पास एक रेखा दे रखी है डीई जो कि बाकी दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है। तो अब हम यहाँ पर थेल्स थ्योरम को अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आ जाएगा AD upon D B बराबर होगा ए ई अपॉन ई सी। अब इन सब में से तीन की वैल्यू हमें क्वेश्चन में दे रखी है, उन वैल्यूज को यहाँ पर रखकर यहाँ से हम AD की वैल्यू को निकाल लेते हैं। AD की जगह AD आ जाएगा, AE की जगह हम रख देंगे 1.8 को, EC की जगह रख देंगे हम 5.4 को और DB की जगह रख देंगे हम 7.2 को, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं वो मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। हमें यहाँ पर AD भुजा निकालनी है, तो बटे में जो हमारे पास 7.2 दे रखा है इसको हम दूसरी साइड में मल्टीप्लाई में ले जाएंगे और उधर की साइड हम कैलकुलेशन कर कर वहां से AD की वैल्यू को निकाल लेंगे, ठीक है। कैलकुलेशन आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूं कि हम इसमें कैलकुलेशन कैसे करने वाले हैं। तो यहाँ तक हमारा हो चुका था। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारे पास 7.2 है इसको हम दूसरी साइड में ले आएंगे तो ये हमारा मल्टीप्लाई में चला जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा AD बराबर होगा 1.8 इंटू सेवन और अपॉन में आ जाएगा हमारे पास 5.4। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, पॉइंट से पॉइंट को हटा देंगे, 18 तिया हो जाएगा हमारे पास चौवन। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा 7.2 अपॉन थ्री। अब हम यहाँ पर इसको तीन से काट देंगे, तीन दूनी हो जाएगा छः, एक बचेगा वो इधर चला जाएगा, तीन चौक हो जाएगा बारह। तो यहाँ पर AD बराबर कितना आ जाएगा 2.4 सेंटीमीटर, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन था, बस आपको इसमें थेल्स थ्योरम पता होनी चाहिए। अगर आपको थेल्स थ्योरम पता होगी तो आप इस तरीके के किसी भी क्वेश्चन को आराम से कर देंगे, आपको किसी भी क्वेश्चन को रटने की जरूरत बिल्कुल नहीं पड़ने वाली, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास भुजा आ चुकी है AD बराबर 2.4 सेंटीमीटर। और यहाँ पर आप जरूर लिख के आना कि जो भुजा में दे रखी है वो मीटर में है या सेंटीमीटर में है, वो आप जरूर लिख के आना, इसमें भी आपके मार्क्स कट सकते हैं। तो ये क्वेश्चन हो चुका है और उम्मीद करता हूं कि आपकी समझ में आ भी गया होगा। और अगर आप इसी तरीके के और भी क्वेश्चन देखना चाहते हो तो मैंने इसकी एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, वहां पर आपको एक नंबर वाले, दो नंबर वाले, चार नंबर वाले, पांच नंबर वाले सभी प्रकार के क्वेश्चंस वहां पर आपको मिल जाएंगे। और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना। और इस प्लेलिस्ट को आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना।